बर्गर खाना हर किसी को बहुत पसंद होता है और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बर्गर की बहुत ही आसान, कम इंग्रेडिएंट्स के साथ और एकदम हेल्दी तरीके से बनने वाली रेसिपी।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Veg Burger बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम उबले हुए आलू लिए हैं। आधा कप उबाला हुआ हरा मटर ले ले, एक बड़ा चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट या फिर क्रश किया हुआ, थोड़ा सा धनिया पत्ता ले लेंगे, गरम मसाला पाउडर डाल दें, लाल मिर्च का पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और इसके साथ हम चाट मसाला पाउडर डाल देंगे। अब हम इसमें कॉर्नफ्लोर डाल के इसे बाइंड कर लेंगे। तो कॉर्नफ्लोर जो है ना वो बाइंडिंग के लिए यूज़ करेंगे, तो कॉर्नफ्लोर आप अपने हिसाब से यूज़ करें। मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला है। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद इसे अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद हम इसकी टिक्की बना लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए, हथेलियों पे थोड़ा सा ऑयल लगा के ऐसे स्मूथ कर ले और इसके बाद ऐसे इसे ऐसे टिक्की का शेप दे दे। तो इसी तरीके से हम सारी आलू टिक्की जो है वो बना लेंगे। अब हम इसे इस कुकिंग ट्रे पे रख देंगे और इसके बाद इसे कुक कर लेंगे।
आज की इस रेसिपी को हम LG charcoal healthy oven में कुक करेंगे।
तो रेसिपी बुक मैनुअल के हिसाब से हम यहाँ पे माइक्रोवेव अवन में हायर रैक रखेंगे और उसके बाद ये ट्रे रख देंगे। अवन को बंद करके हम यहाँ पे इसका मोड सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे ये मोड सेलेक्ट किया मैंने और उसके बाद जितनी क्वांटिटी आप यूज़ करें उसके हिसाब से आप इसे चेंज कर दें। तो यहाँ पे स्टार्ट किया मैंने। जैसे ही ये बीप करेगा हम इसे सावधानी से खोलेंगे और उसके बाद हम इस ट्रे को निकाल के और टिक्की को एक बार पलट देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर हल्का सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम इस ट्रे को वापस माइक्रोवेव अवन के अंदर रख देंगे और माइक्रोवेव बंद करके स्टार्ट का बटन प्रेस कर देंगे। जैसे ही ये टाइमर स्टार्ट होगा ना, वापस एक बार बीप होगा, तब हमें ये बर्गर को वापस इसमें रखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टाइमर ख़त्म होने के पहले यहाँ पे बीप हुआ है, तो मैं इसे निकाल लेती हूँ और अब हम तुरंत फटाफट ये बर्गर को असेंबल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये ब्राउन ब्रेड का बन लिया है, आप चाहिए तो नॉर्मल वाइट ब्रेड का बन भी ले सकते हैं। जो भी बर्गर बन आप इस्तेमाल करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे तेल वाला नहीं बना रहे हैं ना, तो मैं यहाँ पे ब्राउन ब्रेड इस्तेमाल कर रही हूँ। और यहाँ पे ये बर्गर बन के दोनों साइड आप बटर लगा दें और इसके ऊपर हम केचप लगा देंगे। आप चाहिए तो इसके ऊपर बर्गर सॉस भी लगा सकते हैं जो आपको पसंद है। केचप लगाने के बाद हम इसके ऊपर एक चीज़ का स्लाइस रख देंगे और इसके ऊपर हम ये आलू टिक्की रख देंगे जो हमने बनाया। आलू टिक्की के ऊपर हम प्याज और टमाटर रख देंगे। अगर आपको लेट्यूस पसंद है तो आप इसके ऊपर लेट्यूस भी रख सकते हैं। अब हम वापस एक चीज़ का स्लाइस रख देंगे और इसके ऊपर ये बर्गर बन का टॉप वाला हिस्सा रख दें। हल्का सा प्रेस करें और लास्ट के जो कुछ सेकंड्स रहेंगे ना माइक्रोवेव में, उसमें हम इस बर्गर को टोस्ट कर लेंगे ताकि वो थोड़ा गर्म हो जाए तो खाने में ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे मैंने इसे ट्रे में वापस रखा और वापस इसे हाई रैक पे रख के टाइमर ख़त्म होने का इंतज़ार करेंगे। जैसे ये ज़ीरो पे आ जाएगा हम यहाँ पे माइक्रोवेव अवन को ओपन करेंगे और इसके बाद इसे निकाल लेंगे। तो ये हमारा बर्गर जो है वो बनके तैयार है। आप इसे टमाटो केचप के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी और ऐसे ही अमेजिंग और हेल्दी रेसिपीज़ के लिए आप LG India की वेबसाइट विजिट करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।